नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त बरुन कुमार और आप देख रहे हैं प्रोब्लेम आपकी शालूशन हमारा तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको आउनलाइन किस पेमेंट करके दिखाऊंगा इस वीडियो में कुल मिलाकर हम सीखेंगे कि आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल या लेपटॉक अपने एक दो महीने लेट हो जाता है तो एजेंट लोग काफी ज्यादा चार्ज ले लेते हैं उसका मतलब आपका उधर लगेगा 20 यह सब चीजों से बचनी के लिए आपका जितना पैसा लएगा उतना ही पेमेंट होगा इसमें और इसके फायदे काफी सारे हैं आपको एजेंट के पीछे नहीं घुमना पड़ेगा असक्रास आप अपना बिल ऑनलाइन घर बैठे अपनी मोबाइल से या पीसी से कर सकते ह हैं अपने ATM कार्ड से कोई इंटरनेट बैंकिंग की भी जगरत नहीं है इसके लिए अपने ATM कार्ड से आप अपने LIC की प्रीमियम पे कर सकते हैं तो बहुत ही आसान है दोस्तों तो मैं इस वीडियो में आपको अच्छी तरीके से सिखाऊंगा कि आप LIC का प्रीमियम अप मैं सबसे पहले उसके बाद आपने Google Chrome खोल के इसमें Google सेर्च करना ठीक है डारेट गूगल में यदि नहीं खुलता है आपका इसमें जाक के आपने फर्स्ट क्लास पर सर्च मारेंगे तो आपके सामने Google इंडिया आएगा उस पर आपने लिक कर देना है गूगल इंडिया प और यहां पर भी कर सकते हैं तो आप किसी पर ही करिए यहीं साइट कुलेगी फ़र्सट वाले पर मैंने क्लिक किया तो आपके सामने ऐसा खुल इगा ठीक है वह आपने क्या करना है इसमें तो उसके बाद आपने पे प्रीमियम थ्रूइज सर्विस पर लिक कर देना यहां पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यह दो ऑप्षन खुलेंगे रजिस्टर यूजर अव्लिव एजड़ सब्सक्राइब करना है उसमें अपको थ्थोड़ी सी प्लेक्ट भी हो जाता है लेकिन ऊसमें धोड़ा आपको अच्छे से पता नहीं चलेगा वापने क्या करना है य date of birth जो आपकी policy में है यहाँ पे mable id नंबर आपकी जो email id है उसके बाद नीचे पेंज card नंबर पास्पोर्ट नंबर भरने की जरूरत नहीं है यहाँ पे आधार card number भरना है यहाँ पे mobile number आपने जरूर डालना है और यहाँ पे आपने amount डालना है तक है कि आपका कितना ओन है पर मंध या पर कोड़र ऐसे करने जो भी कढसे है करने आप और नहीं दराघले हैं उसके बाद आप mail हैं तो mail पे नहीं तो female पे क्लिक करके proceed कर दिना, इसके बाद अगले step में आपका account बन जाएगा, उसमें आपको password set करने के लिए आएगा option, तो password set करके आपका account बन जाएगा, उस password और ID भी बन जाएगी, तो ID बनेगी आपकी email ID और phone number पे, तो उसे आप email ID और password डाल के भी sign in कर पाएगे, और phone number और password डाल के भी sign in कर पाएगे, तो मैंने इसमें account बना लिया है, तो मैं यहाँ पे sign in करूँगा, ठीक है, बहुत आसान है, एक account बनाना, मेरे पास दूसरा ID है नहीं नहीं, तो मैं आपको बना के भी दिखा जाएगा, बहुत ही simple है, इसक नहीं से, तो आप email ID के साथ भी login कर पाएगे, नहीं तो आप mobile number से ही login कर सकते हैं, सीधा सीधी, तो यहाँ पे आपने sign in पे click कर देना है, account बन जाने के बाद, और यह देखिए, अपनी आप मैंने save कर रखा, इसलिए आ गया, तो मैं mobile number से login कर रहा हूँ, यहाँ पे आपने date of birth भरनी है अपनी, date of birth भर देते हैं, तो यहाँ पे आपने email ID, phone number, यहाँ पे जो password आपने set किया है, और यहाँ पे date of birth डाल के, और sign in कर देना है, ठीक है, sign in कर दिया, तो एक alert बताएगा, और इसको okay कर दीजे, तो आपकी ID खुली आएगे, देखिए, देखिए, देखिए मेरी ID खुल गई है, अब इसमें काफी सारे आपको सुविधाय मिल जाती है, तो मैं इसमें सिर्फ आपको payment करने के लिए बताऊंगा, तो basic service जो है, basic service पे जैसे ही आप करसर ले जाएंगे, तो आपके DNS ID खुल जाएंगे, कई सारे, तो बाकी चीजों का मैं नहीं यहां से आप payment receive देख सकते हैं, पुराने वाले, बाकी यहां से premium calendar बगएर है, तो loan status है, तो हम इसमें सिर्फ बात कर रहे हैं, पे करने के लिए, तो pay online पे आपने click करना है, पे online पे click किया, उसके बाद आपने renewal premium पे click कर देना है, तो यह आपके सामने निकाल के रख देगा, यहां पे policy number आपकी आजाएगी, यहां पे आपका जो due date था, हमारा दो महीने लेट हो गया है, दो या तीन महीने, तो सब कुछ यहां पे आपके सामने निकल के आजाएगा, और यहां पे देखिए tax भी लग के आगया, 70 रुपया हमको extra 4 देना पड़ रहा है, और 2 रुपय और 72 रुपया को मिला के हमको जादा भरना पड़ रहा है, क्योंकि मैं late payment कर रहा हूँ, तो यह देखिए agent लोग 1500-200 रुपय ले जाते हैं, कि आपका इतना late हो गया, तो इतना पैसा लेगा, तो यह आपका बच जाता है online payment करने में, तो यह हो गया, आपने यहां से check कर देन है, भाईया, यह मेरी policy है, इसमें और भी policy आप इंटर कर सकते हैं, और भी policy number, तो proceed to pay कर देना है आपने, उसके बाद देखिए, यहां पे कुछ और confirmation के लिए पुछेगा email ID जो है, इस पे वो क्या करेगा, आपका receipt भेज देगा, payment का confirmation भेज देगा, नीचे कुछ नहीं है, तो आपने यहां सिधा pay now पे click कर देना है, pay now पे click करेंगे, तो यह देखिए आपके सामने तीन options आ जाते हैं, भी M.P.I. से कर सकते हैं, चार्टर से कर सकते हैं, तो हम इसमें आपको David Card से करना सीखाएंगे, क्योंकि David Card हर एक के पास होता है, तो आपने यहां पे क्या करना ह पे now पे click कर देना है, पे now पे click करेंगे, तो आपके सामने ऐसा को, David Card select करने के बाद यहां पे card number डालना है आपने, यहां पे month, verse, CBV number, card holder, name, यह सारा कुछ मैं भर देता हूँ, नाम भर के, क्या करना है, make payment पर click कर देना है, यह अपने आप लिलेगा, जितना भी आपका amount र time लगेगा, आपका जो भी bank है, उस अनुसर, हो सकता है, आपके mobile पे code आए, code डालके आपने यहां पे submit कर देना है, तो यह देखिए, submit कर दिया हमने, और यह first class आपके सामने, payment का detail आ गया है, ठीक है, payment ID इतना है, LIC order number A है, payment successfully, तो इसको आपने save कर लेना है, तो आपका payment हुआ की नहीं हुआ, वैसे तो कोई ऐसी problem नहीं है, लेकिन फिर भी जो पहली बार करेंगे, उनको थोड़ी तसल्ली के लिए मैं बात बता देता हूँ, आपने दुबारा से login करना है, और यहां basic service पर क्लिक करना है, बेसिक service पर जैसे करसर जाएगा, यहां पर ताकि घबड़ाये नहीं, जो पहली बार जो लोग payment करेंगे, घबड़ाये नहीं, तो एक काफी बेहतर तरीके से आप अपना LIC का कीस्त है, वो payment कर सकते हैं, ऑनलाइन एक दम बिन डरे, निश्चेन्थ होकर, वासा करता हूँ, यह वीडियो हमारे दोस्तों के लिए काफी फायदे मंद होगा, ताकि लोग इसका फायदा उठाएंगे, यह वीडियो अपने दोस्तों के साथ सेर जरूर करें, ताकि आपके दोस्तों लोग भी इसका फायदा उठापाएं, तो मिलते हैं अगले वीडियो हमां दोस्तों, तब तक के लिए जैहिंद, जैभारत, आम सेर जा तोस्तों, OK27, कर दोस्तों आ थाजी हमां मिलते हैं, कि म एम बादelle एस जेफिता हमाने, वी दोस्तों, जैब दोस्तों हम royal सबराणे मिलते हैं, साम डाम जालना यार पायता हैं, कि रॉग सेर लोग्त हैं पायते पली हैं लोगगाउ, साम श्योगा,.